हेलो फ्रेंड्स, आईटी कंप्यूटर गुरोजी यूटूब चैनल पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों, लिब्रियो आफिस राइटर ट्यूटूरियल स्रीज में ओपनिंग एंड क्लोजिंग डॉकुमेंट के अंतरगत आज हम जिस टॉपिक को कबर करेंगे वो है डॉकुमेंट को ओपन करना, राइटर डॉकुमेंट में सेब एंड सेब एज ओप्सन का यूज करना, राइटर डॉकुमेंट को क्लोज करना और राइटर डॉकुमेंट में हेल्प ओप्सन का उप्यो करना स्थिखेंगे Writer में किसी पुराने डॉकुमेंट को open करने के लिए आप Standard toolbar पे दिये गए इस open option पे क्लिक करिए या Keyboard से Ctrl प्लस O press करिए Otherwise File menu में जाके open option पे क्लिक करिए जैसे आप open option पे क्लिक करेंगे तो open का एक dialogue box खुल कर आएगा आपको अपनी computer system में जिस भी drive से document open करना है उस पर click करके उसे open कर लिजे और जो file आप open करना चाहते हैं उसे select कर लिजे और select करने के बाद यहां दिये गए open option पे click करिए तो देखिए screen पर वो file open हो जाएगी ऐसे ही अगर आप writer document को बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए file menu पे जाएए और file menu के अंदर देगए close option पे click करिए तो देखिए वो document बंद हो जाएगी आप writer document को बंद करने के लिए keyboard से control प्लस W shortcut कुझी का भी प्रियोग कर सकते हैं ऐसे ही writer application को बंद करने के लिए आप यहां पर देगए close option पे click करिए या file menu में जाकर exit LibreOffice option पे click करिए otherwise keyboard से control प्लस Q shortcut कुझी का भी प्रियोग करके आप LibreOffice writer application को इस तरह से close कर सकते हैं writer document में किसी file को अपने computer system में सुरचित करने के लिए आप standard toolbar पर दिये गए save option पे click करिए या keyboard से control प्लस S shortcut कुझी का भी उप्योग कर सकते हैं otherwise file को save परने के लिए आप file menu पे जाईए और यहां पर दिये गए save option पे click करिए जैसे आप save option पे click करेंगे तो एक save as का dialogue box open होगा जहां पर आप file name section में कुछ भी नाम type कर दिजे ये file का और save button पे जैसे आप click करेंगे तो वो file save हो जाएगी और उसका जो नाम है वो title bar के उपर file extension के साथ आ जाएगा ऐसे ही library office writer में आप किसी file का नाम या computer में उसका location save as option की help से बदल सकते हैं उसके लिए आप file menu पे जाएए और यहां save as option पे click करेंगे file का नाम बदलने के लिए आप file name section में जो भी नाम देना चाहते हैं वो type कर दिजे और save button पे click करेंगे तो देखिए file का नाम change हो गया है library office में online help option की भी facility है उसके लिए आप help menu पे click करिए और अगर आपकी system में internet connect रहेगा तो इसमें से दिये गए किसी भी option में आप click करेंगे तो उससे related help आपको library office की website से मिल जाएगी तो इस वीडियो में हमने document open करना, save और save edge option का उप्योग करना, document को close करना और writer में help option का उप्योग करना सिखा है thanks for watching, please like share video and subscribe IT Computer Guruji YouTube channel, thank you so much and take care